हाय फ्रेंड्स, welcome and नमस्ते दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल डिलीशियस कुकिंग में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बनाएंगे बहुत ही चटपटा, हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। दोस्तों नाश्ते तो आपने कई प्रकार के खाए होंगे, लेकिन इस तरीके का नाश्ता आपने कभी नहीं खाया होगा। और दोस्तों ये बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है, एकदम झटपट बन के तैयार हो जाता है और हेल्दी, एकदम एनर्जी से भरा हुआ नाश्ता। बिल्कुल कम ऑयल में हम इसे बनाकर तैयार करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर पसंद आती है वीडियो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा और कमेंट करके भी बताइएगा। चलिए शुरू कर लेते हैं। ये देखिए हमने ले लिया है एक बड़ा बर्तन, इसमें हम डालेंगे एक कप मैदा। आप मैदे की जगह पे खाली आटे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ये मैंने दोनों को हाफ हाफ क्वांटिटी में लिया है। अब थोड़ा सा नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और दो टेबल स्पून डाल देंगे हम यहाँ पे घी। आप घी की जगह पे ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, रिफाइंड ऑयल का। देखिए अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के यहाँ पे एकदम टाइट सा डो लगा के तैयार कर लेंगे, जैसा कि हम पूड़ी के लिए लगाते हैं, बस उसी तरीके का डो चाहिए हमें। देखिए थोड़ा सा हम घी ले लेंगे हाथ पे और इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। इस तरीके से सेट करते हुए हम रख देंगे आटे को। ये देखिए सेट कर दिया हमने। देखिए दस मिनट के लिए अब हम इसे कवर करके रख देंगे ताकि हमारा आटा अच्छे से सेट हो जाए। तब तक हमारा आटा सेट हो रहा है, तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। ये देखिए हमने ले लिए हैं दो आलू, इनको हम छील के ले लिया है, कच्चे ही आलू हैं दोस्तों। अब हम कर लेंगे इनके ग्रेट और इनको तीन से चार बार पानी में डाल के अच्छे से धो लेंगे ताकि इनमें जितना भी स्टार्च है सब निकल जाए। और ये देखिए दोस्तों हमने आलू को तीन से चार बार धो लिया और हमने पानी में ही रखा है इसको। अब हम इनको पानी को निचोड़ देंगे, टाइटली निचोड़ेंगे दोस्तों। ये देखिए हमने निचोड़ दिया। इसी तरीके से हम सारे आलू को निकाल के तैयार कर लेंगे। निकाल लिया हमने और आलू हमारे एकदम से ड्राई हो गए हैं। बस इसी तरीके के चाहिए हमें। और दोस्तों हमने पैन चढ़ाया है, पैन में हमने एक से दो टेबल स्पून के आसपास ऑयल डाला है। इसमें हम ऑयल हमारा गर्म हो गया है, उसके बाद हमने डाल दिए हैं आलू और आलू को हम डाल के दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे भून लेंगे ताकि इनका एक्स्ट्रा कच्चापन निकल जाए। और ये देखिए हम डाल देंगे एक गाजर को हमने ग्रेट करके डाल दिया है। और यहाँ पे हमने एक इंच अदरक के टुकड़े को भी ग्रेट करके डाला है और एक शिमला मिर्च को हमने बारीक का टुकड़ों में काट कर डाला है, एक हरी मिर्ची।
और एक मीडियम साइज़ के प्याज को हमने बारीक टुकड़ों में काट के डाल दिया है और इसमें हरा धनिया डाला है और सभी चीज़ों को डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए मिक्स कर लिया हमने। अब हम डालेंगे एक चम्मच कोरिएंडर पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च और एक चम्मच हम डाल देंगे इसमें चाट मसाला। और हमने डाल दिया स्वाद के अनुसार नमक। मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को। अब हम डाल देंगे आधे नींबू का रस। नींबू के रस ना हो आपके पास तो आप अमचूर पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए डाल दिया हमने। मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। मिक्स करके हम इसको एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो सके। ये देखिए ट्रांसफ़र कर लिया है हमने और इसको हम अच्छे से फैला देंगे ताकि जल्दी ठंडा हो जाए। ये देखिए तब तक हमारा मसाला ठंडा हो रहा है, तब तक हम अपने आटे को चेक कर लेते हैं। देखिए दस मिनट हो चुके हैं और आटे को एक बार हम मसल मसल कर तैयार कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए हमने बहुत ही अच्छे से एकदम मसल लिया है आटे को। अब हम इसको इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। ये देखिए हमने इससे टोटल चार पेड़े बनाए हैं। ये देखिए इस तरीके से बराबर बराबर मात्रा में हमने चार पेड़े बनाकर तैयार कर, इस तरीके से हम रोल करके सभी को तैयार कर लेंगे। तो कर लिया हमने। अब हम एक पेड़ा उठाएँगे और उसको सूखे आटे में लपेट के इसको बेल लेंगे। ना तो ज़्यादा मोटा बेलेंगे और ना ही हम ज़्यादा पतला बेलेंगे इसको, बस उसी तरीके का जिस तरीके से हम चपाती बनाते हैं उसी तरीके से। अब देखिए हमने ले ली है एक कटोरी। आप जिस भी साइज़ का नाश्ता बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से ले सकते हैं। ये देखिए मैंने कटोरी से सभी सर्कल्स को कट कर लिया है और एक्स्ट्रा आटे को हम हटा देंगे और इसी तरीके से हम सारे सर्कल बनाकर तैयार कर लेंगे। दोस्तों आप जो भी शेप देना चाहें आप वो दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे सर्कल का शेप दिया है और इसी तरीके से हम सारे सर्कल अपने बनाकर तैयार करेंगे दोस्तों। बाकी के भी हम इसी तरीके से बना देंगे। ये देखिए हमने इनको निकाल लिया और बाकी के भी हम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। और ये देखिए हमने यहाँ पे चीज़ ऐड कर दिया है इसमें दोस्तों। अगर आपके पास है तो ज़रूर ऐड करें। आप चीज़ की जगह पे पनीर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है दोस्तों। ये बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। हमने ले लिया है यहाँ पे एक सर्कल और सर्कल में हमने डाल दिया है दो टेबल स्पून भर के मसाला जो हमने बना के रेडी किया था वो। और इसको हम अच्छे से बंद करेंगे।
देखिए इस तरीके से। आप चाहें तो इस तरीके से उंगलियों से दबाकर भी बंद कर सकते हैं। ये देखिए मैंने तरीके से बंद कर दिया। अब हम फोक की हेल्प से इसके ऊपर डिज़ाइन भी बन जाएगा हमारा और ये अच्छे से सेट भी हो जाएगा, ये खुलेगा नहीं फिर। देखिए इस तरीके से बना के तैयार कर लिया हमने। मैं आपको एक और बना के दिखा देती हूँ। हम हाथ से भी कप बना सकते हैं बगैर फोक के। इसी तरीके से हम भर के इसको रेडी करेंगे। ये देखिए इस तरीके से अंदर की तरफ दबाते हुए और अच्छे से इसको सील कर लेंगे। और दोस्तों बस इसी तरीके से हम इसको अच्छे से दबा दबा कर सील करेंगे। दोस्तों इसको टाइटली सील करना है, अदरवाइज़ ये आपका ऑयल में जाने के बाद खुल सकता है। बस इसी तरीके से हम सारा नाश्ता बना कर रेडी कर लेंगे। ये देखिए हमने कर लिया सारे नाश्ते को रेडी। अब अब हमने चढ़ा दिया है गैस पे पैन और पैन में हमने डाला है ऑयल और ऑयल हमारा मीडियम गर्म है दोस्तों, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है ये। अब हम इसमें डाल देंगे हम अपना सारा नाश्ता जितना कि एक बार में आ जाए। दोस्तों मीडियम फ्लेम पे हम सेलो फ्राई कर लेंगे इसको और पलट पलट कर तब तक सेकेंगे जब तक कि ये अच्छे से गोल्डन ना हो जाए। और ये देखिए दोस्तों हमारा नाश्ता अच्छे से गोल्डन हो चुका है। अब हम अपने नाश्ते को निकाल लेते हैं और इसी तरीके से हम अपने सारे नाश्ते को बनाकर तैयार करेंगे। और ये देखिए दोस्तों हमारा सारा नाश्ता बनके हो गया है रेडी। चलिए सर्व कर लेते हैं। अगर दोस्तों आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ऑल के बटन को सेलेक्ट कीजिएगा ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो की जानकारी समय पर मिलती रहे। और कमेंट करके भी बताइएगा कि नाश्ता कैसा लगा है। और ये देखिए दोस्तों, हमारा नाश्ता सर्व होके हो गया है रेडी। और देखिए मैं आपको एक तोड़ के भी दिखाती हूँ अभी एक कितना ज़्यादा चीज़ी बना है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था दोस्तों ये खाने में। मैं आपको एक काट कर भी दिखा देती हूँ कितना अच्छा बना है। दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thanks for watching and bye bye.